जलूइज हर हर महांकार स्वस्त ост्रह भगवन की historical आपके बनी रहे तो मांकशीस की कथार और ठाय पहाँ वा we इस कथा के अंदर आपको राधरानी की विशेस ताइम बता ही जाएंगी कि राधारानी का नाम लेने से जपने से हमारे जीवन राधा नाम की महिमा किसी भी भाव से राधा नाम उच्चारन करना मौक्ष की प्राप्ति मिलती है ये राधा नाम हम लोगों का प्राण है जीवन है अराध्य है सिद्धी है जब आप राधा नाम जबते हैं, सिरिकशन भवान आपके अधीन हो जाते हैं और आपके रिणी हो जाते हैं तो सास्तरों और पुराणों के अनुसार राधा नाम सिद्धी है, राधा नाम ही मौक्ष है हेलो दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चितना हो सके आप शेयर कीजिए आपको माक्षिष्ट की हार्दिक शुपकामना है जरूर करनी चाहिए तो अगर आप अनपोर्णा व्रत के बारे में जानना चाहते हैं पूजा विधी के बारे में जानना चाहते हैं तो चैनल पर वीडियो अपलोड है आप लोग जरूर देख लीजिए और अनपोर्णा व्रत की कथा की वीडियो भी चैनल पर अपलोड है आ अपने जीवन काल में कभी भी किसी भी भगवान का किसी भी देवी देवता का नाम नहीं लिया था मात्र एक बार श्री राधारानी का नाम लिया था और सिर्फ एक बार राधारानी का नाम लेने से उसे किस फलकी प्राप्ति होगी ये आप जानने वाले हैं आज की कथा में तो राधारानी का नाम लेके आज की कथा का प्रारंब करते हैं। परानिक कथा के अनुसार एक बार एक व्यक्ति था, वो एक संत जी के पास गया और कहता है कि संत जी मेरा एक बेटा है, वो न तो पूझापाट करता है और ना ही भगवान का नाम लेता है। आप कुछ ऐसा कीजिए कि उसका मन भगवान में लग जाए। संत जी कहते हैं, ठीक है बेटा, किसी दिन अपने बेटे को मेरे पास लेकर आओ, फिर मैं देखता हूँ। संत जी इसी प्रकार से उसे राधि-राधि कहने के लिए कहते रहें और वो इसी तरह से मना करता रहा। और अन्त तक उसने यही कहा कि मैं क्यों कहूं राधि-राधि। समय व्यतित हुआ और एक दिन वो मर गया। समय व्यति बोला, मैं ऐसे नहीं जाओंगा, पहले पालकी लेकर आओ, उसमें वैट कर जाओंगा। अब यमराध जी करें भी तो क्या करें। यमराध जी ने उसकी बात मानी और ऐसा ही किया। फिर सब मिलकर इंद्र के पास पहुँचे। और बोले कि एक बार सिर्याधरानी के नाम को लेने की महिमा क्या है। इंद्र बोले महिमा तो बहुत है पर क्या है ये मुझे नहीं मालूम। फिर बोले कि चलो ब्रह्मा जी को पता होगा वो ही बताएंगे। वो व्यक्ति बोला कि इंद्र जी ऐसा है दूसरे कहार को हटाकर आप यमराध जी के साथ मेरी पालकी उठाईए। अब इंद्र ने उसकी बात सुनी और मानी भी। आप देखिए एक ओर तो यमराज पालकी उठा रहे हैं और दूसरी तरफ इंद्र लगे हुए हैं और पहुंचे ब्रह्मा जी के पास। अब ब्रह्मा जी हैरान, परेशान, ब्रह्मा जी ने सोचा कि ऐसा कौन सा प्राणी है जो ब्रह्म लोक में आ रहा है और स्वेम इंद्र और यमराज उसकी पालकी उठा कर ला रहे हैं। अब जब ब्रह्मा के पास पहुचे तो सभी ने पूछा कि महराज, हे पिताम, हम ये जानना चाहते हैं कि श्री राधारानी के नाम को एक बार लेने की महिमा क्या है। अब ब्रह्मा जी बोले महिमा तो बहुत है पर वास्तविक्ता क्या है ये मुझे भी नहीं पता। लेकिन हाँ भगवान शिवजी को जरूर पता होगा। अब वो व्यक्ति बोला कि तीसरे कहार को हटाईए और उसकी जगे ब्रह्मा जी आप लग जाईए। और अब ऐसा करते हैं भगवान शिवजी के पास चलते हैं। अब क्या करते महिमा तो जाननी थी। तो अब पालकी के एक तरफ यम्राज हैं। दूसरी तरफ इंद्र हैं। और पीछे ब्रह्मा जी हैं। सब मिलकर भगवान शिवजी के पास गए और भगवान शिवजी से पूझा कि प्रभू स्री राधरानी के नाम की महिमा क्या है। केवल एक बार नाम लेने की महिमा आप क्रिपा करके बताईए। भगवान शिवजी बोले कि सिर्फ एक बार नाम लेने की महिमा। ये तो परकार से ब्रह्म्हा, शिव, यम्राज और इंद्र चारों उस व्यक्ति की पालकी उठाने में लग गये और उसे लेकर विश्णु जी के लोग पहुंचे और विश्णु जी से पूछा कि हे भगवन एक बार श्रीराधारानी के नाम के लेने की महिमा क्या है अब जब सिर्फ एक बार श्रीराधारानी नाम लेने के कारण आपने इसको पालकी में उठा ही लिया है तो अब तो ये मेरी गोद में बैटने का अधिकारी हो गया है भगवान श्रीकृष्ण ने स्वैम कहा है कि जो केवल रा बोलते हैं तो मैं सब काम छोड़ कर खड़ा हो ज आइए और अब आप सुनेंगे मार्क्सिस मास की कता का अगलाध्याए सब धर्मों के ग्याता वेद और शास्त्रों के अर्थ ज्यान में पारंगत और सबके हृदय में रमण करने वाले भगवान श्री विश्णू के तत्व को जानने वाली तथा भगवत पारायं प्रहला बैठे हुए थे उस समय उनके समीप स्वाधर्म का पालन करने वाले महर्शी कुछ पूछने के लिए आए महर्शीयों ने कहा प्रहलाद जी आप कोई ऐसा साधन बताईए जिससे ज्यान, ध्यान और इंद्रिय निग्रह के बिना ही अनायास भगवान विश्णू का परंपद प्राप्थ हो जाता हो उनके ऐसा कहने पर संपुर्ण लोकों के हिद के लिए उद्यत रहने वाले विश्णूभक्त महाभाग प्रहलाद जी ने संचेप में इस प्रकार कहा महर्शियों जो अठारह पुराणों में सार से भी सारतर तत्व हैं जिसे कार्थिके जी के पूछने पर स्वयम भगवान शंकर ने उन्हें बताया था उसका वर्ण करता हूँ ध्यान पूरवक्त सुनिए महादेव जी कार्तिके जीसे बोले जो कली में एकादशी की रात्री कली अर्थात कलीउग कलीउग में एकादशी की रात्री में जागरण करते समय व्याष्ण शास्तर का पाठ करता है उसके कोटी जन्मों के किये हुए चार प्रकार के करता है उसे मेरा भक्त जानना चाहिए जिसे एकादशी के जागरण में निद्रा नहीं आती तथा जो उत्साह पुर्वक नास्ता और गाता है वो मेरा विशेश भक्त है मैं उसे उत्तम ज्यान देता हूं और भगवान विश्णु मोक्ष प्रदान करते हैं आता मेरे भक्त क विशेश रूप से रात्री जागरण करना चाहिए और जो भगवान विश्णु से वैर रखते हैं उन्हें पाखंडी जानना चाहिए जो एकादशी को जागरण करते हैं और गाते हैं उन्हें आधे निमेश में आगनी स्टोम यग्य के समान पुन्य फल की प्राप्ती होत द्वादशी दिती को भगवान विश्णु के आगे जागरण करते हैं वे यम्राज के पास से मुक्त हो जाते हैं जो द्वादशी को जागरण करते समय गीता शास्र से मनो विनोध करते हैं वे भी यम्राज के बंधन से मुक्त हो जाते हैं और जो प्रांट याग हो जाने पर भी द्वादशी का जागरं नहीं चोड़ते वे धन्य और पुन्यात्मा है जिनके वंशे के लोग एकादशी की रात में जागरण करते हैंने औरूमने एकाडेशी को जागर्ण किया है उन्होंने यग्य, दान, गया, श्राध्थ, और НАिट्य प्रयाग स्नान कर लिया हैं, मतलब रोज प्रयाग स्नान के बराबर उन्हें पुनेफल प्राप्त होता है उन्हें सन्यासियों का पुनिभी मिल गया और उनके द्वारा इश्टा पुर्थ कर्मों का भी भली भाति पालन हो गया है शडानन भगवान विश्णु के भक्त जागरण सहीत एकादशी व्रत करते हैं इसलिए वे मुझे सदा ही विशेश्प्रिय हैं जि तो भगवान विश्णु के स्वरूप में ही लीन हो जाता है जिसने हरिवोधनी एकादशी की रातरी में जागरण किया है उसके स्थूल सुच्म सभी पापनश्ट हो जाते हैं और जो द्वादशी की रात में जागरण तथा ताल स्वर के साथ संगीत का आयोजन भी करता ह उसे तो महान पुने की प्राप्ति होती है और जो एकादशी के दिन रिश्यों द्वारा बनाई हुए दिव्य स्तोत्रों से यजुरुवेद, रिग्वेद तता सामवेद के वैशनो मंत्रों से संस्कृत और प्राकृत के आन्य स्तोत्रों से वग्गीत वाद्या आधी के द्वारा भगवान विश्नु को संतुष्ट करता है उसे भगवान विश्नु परमानंद प्रदान करते हैं जो एकादशी की रात में भगवान विश्नु के आगे वैशनो भक्तों के समीप गीता और विश्नु से हस्रिनाम का पाठ करता है वह उस परम धाम में जाता है जह वर्णन किया गया है उसे जो एकाद शी की रात में भगवान केशव का पूजन करके पढ़ता है उसका पुण्य कितना है ये तो मैं भी नहीं जानता कदाचित भगवान विश्णु जानते हूँ बेटा भगवान के समीप गीत दृत्य तता स्तोत्र पाठ आदी से जो फल होता है वही कली में श्रीहरी के समीप जागरन करते समय विश्णु सहस्र नाम गीता तता श्रीमत भागवत का पाठ करने का सहस्र गुना होकर मिलता है जो मनुश्य श्रीहरी के समीप जागरन करते समय रात में दीपक जलाता है उसका पुन्य सौ कल्पों में भी नश्ट नहीं होता। जो जागरन काल में मंजरी सहीत तुलसी दल से भक्ति पुर्वक्ष्रीहरी का पूजन करता है उसका पुन्य इस संसार में जन्म नहीं होता। स्नान, चंदन, लेप, धूप, दीप, नैवेद्य और ताम्बुल ये सब जागरण काल में भगवान को समर्पित किया जाए तो उससे अक्षय पुनिय होता है। हे कार्थिके जो भक्त मेरा ध्यान करना चाहता है वह एकादशी की रात्री में श्रीहरी के समीब भक्ति पुर्वक जागरण करे। और जिन्होंने श्रीहरी के समीब जागरण किया है उन्होंने चारों वेद्यों का स्वाध्याय, देवताओं का पूजन, यग्यों का अनुष्ठान तता सब तीर्थों में श्नान कर लिया है। आज का अध्याय समाप्त होता है। इसके आगे कवरितांत अब कल की कथा में सुनेगे। श्री राधा कृपा कटाक्ष स्तोत्र। मुनिंद्र व्रिंद वंदिते त्रिलोक शोक हारिळी प्रसन्न वक्त्र पंक जेनि कुंज भूविलासिनी। व्रजेंद्र भानु नंदिनी व्रजेंद्र सुनु संगते कदाकरिश्य सीहमां कृपाकटाक्ष भाजनम। अशोक व्रिक्ष वल्लरी वितानमंड पस्तिते प्रवाल बाल पल्लव प्रभारुणांध्रिको मले। वराभय स्फुरत करे प्रभूत संपदालये कदाकरिश्य सीहमां कृपाकटाक्ष भाजनम। अनंग रंग मंगलं प्रसंग भंगुरं भुवां सविब्रमं ससंप्रमं द्रिगंत बाण पातने। निरंतरं वशीकृत प्रतीत नंदनने कदाकरिश्य सीहमां कृपाकटाक्ष भाजनम। तडित्सुवर्ण चंपक प्रदिप्त गौर विग्रहे मुखप्रभा परास्त कोटि सार देंदु मंडले। विचित्र चित्र संचरत्च कोर शावलोचने कदाकरिश्य सीहमां कृपाकटाक्ष भाजनम। मदोन्मदादि योवने प्रमोदमान मंडिते प्रियानुराग रंजिते कलाविलास पंडिते अनन्य धन्य कुंज राज्य काम केली कोविदे कदाकरिश्य सीहमां कृपाकटाक्ष भाजनम। अशेश हाव भाव धीर हीर हार भूसिते प्रभूत शात कुम्ब कुम्ब कुम्बि कुम्ब सुस्तनी प्रसस्त मंद हाश्य चुर्ण पुर्ण सोख्य सागरे कदाकरिश्य सीहमां कृपाकटाक्ष भाजनम। मिरिणाल वाल वल्लरीत रंग रंग दोर्लते लताग्र लास्य लोल नील लोच नावलोकने। ललल्लुलन मिलन मनोग्य मुग्ध मोहिनाश्यते कदाकरिश्य सीहमां कृपाकटाक्ष भाजनम। सुवर्ण मल्ली कांचित त्रिरेक कम्बु कंठगे त्रिसुत्रमंगली गुणत्रिरत्न दिप्ति दीधिते। सलोल नील कुंतल प्रसून गुच्छ गुम्फिते कदाकरिश्य सीहमां कृपाकटाक्ष भाजनम। नितंब बिम्ब लंब मान पुष्प मेखलागुणे प्रशस्तरत्न केंकिणी कलाप मध्य मन्जुले। करिंद्र शुन्ड दंडिकाव रोह शोभ गोरुके कदाकरिश्य सीहमां के पाकटाक्ष भाजनम। अनेक मंत्र नाद मंजुनू पुरार वस्खलत समाज राजहं सवंश निक्वडाति गोरवे। विलोलहेम वल्लरी विडंब चारु चंक्रमे कदाकरिश्य सीहमां क्रिपाकटाक्ष भाजनम। अनन्त कोटि विश्णू लोकनम्र पद्मजार्चिते हिमाद्रिजा पुलोम जाविरिंचे जावर प्रदे। अपार सिध्धि रिध्धि दिग्ध सत्पदांगुली नखे। कदाकरिश्य सीहमां क्रिपाकटाक्ष भाजनम। मखेश्वरी, क्रियेश्वरी, स्वधेश्वरी, सुरेश्वरी, त्रिवेद भारतीश्वरी, प्रमाण साशनेश्वरी, रमेश्वरी, क्षमेश्वरी, प्रमोद काननेश्वरी, व्रजेश्वरी, व्रजाधि, पेश्री राधिके नमोस्तुते। इतीम मर्भुतम स्तवं निशम्य भाणू नंदिनी करोतु संततम जनं प्रिपाक टाक्ष भाजनं भवेत्त दैव संचित त्रिरूप कर्मनाशनं लभेत्त दाब्रजेंद्र सुनु मंडल प्रवेशनं जय जय श्री राधे जय जय श्री राधे गजेंद्र मोक्षपाट शुक जी ने कहा कि बुद्धी के अनुसार पिछले अध्याय में वरणन किये गए रीती से अपने मन को नियंत्रित करके और रिदय को स्थिर करके गजेंद्र अपने पिछले जन्मे में याद किये गए सर्वोचे कार्य और बार-बार जब किये जा प्रवेश करने वाले उस सर्वशक्तिमान देवता का मैं मन ही मन स्मरण करता हूं जिनके सहारे ये पूरा संसार टिका हुआ है और जिनसे ये सारा संसार अवतरित हुआ है जिन्होंने प्रकृती की रशना की है और जो खुद उसके रूप में ही प्रकट है लेकिन उसके प्रकाट एवं प्रले में अप्रकाट रहने वाले यस शास्त्रप्रसिधी प्राप्त कार्य कारण रुपी संसार को जो बिनाकुंठित द्रिष्टी के साक्ष रूप में देखते रहने पर भी लिप्त नहीं होते, चक्षु आधी प्रकाशकों के परम प्रकाशक प्रभू आप मेरी रक्षा करें। विभिन नाट्य रूपों में अभिनय करने वाले और उस अभिनेता के वास्त्विक स्वरूप को जिस प्रकाश से साधारन लोग भी नहीं जान पाते। वन में रहकर अखंड ब्रह्मचर्य तमाम अलोकिक व्रतों को नियमों के अनुसार पालन करते हैं। ऐसे प्रभू ही मेरी गती हैं। वह जिनका हमारी तरह न तो जन्म होता है और न जिनके द्वारा अहंकार प्रेडित कर्म ही होते हैं। जिनके निर्गुण स्वरूप का न तो कोई नाम है और न रूप ही है। फिर भी समय के अनुसार जगत की स्रिष्टी एवं प्रलय के लिए स्वेच्छा से जन्म आधी को स्विकार करते हैं। उन अनन्त शक्ति संपन परम ब्रंभ परमेश्वर को नमसकार है। उन प्राकृत आकार रहित एवं अनेकों आकार वाले अध्भुत कर्मा भगवान को बारं बार नमसकार है। स्वयम प्रकाशित सभी साक्ष परमेश्वर को मेरा शत शत नमन है। वैसे देव जो मन वाणी और चित्त वृतियों से परे हैं उन्हें मेरा बारम बार नमसकार है। शरीर इंद्री आधी के समुदाई रूप संपुर्ण पिंडों के ज्याता सबके स्वामी एवं साक्षी रूप प्रभू को मेरा नमसकार है। सबके कारण किन्तु स्वयम कारण रहित तथा कारण होने पर भी परिणाम रहित होने के कारण अन्य कारणों से विलक्षन कारण आपको बारम बार नमसकार है। पुर्ण वेदों एवं शास्त्रों के परमतात्पर्य, मोक्ष रूप एवं स्रेष्ट पुरुषों की परमगती भगवान को नमसकार है। जो त्रिगुण रूप कास्ठों में चिपे हुए ज्ञान रूप अगनी है, उक्त गुणों में हलचल होने पर जिनके मन में स्रिष्टी रचने की बाहिय व्रित्ती जागरित हो उड़ती है, तथा आत्मतत्व की भावना के द्वारा, विधी निशेद रूप, शास्तर स उपर उठे हुए ज्ञानी महात्माओं में जो स्वैम प्रकाशित हो रहे हैं, उन प्रभू को मैं नमस्कार करता हूँ, मुझे जैसे शरणागत, पशु तूल्य अर्थात अविध्या ग्रस्त जीवों की, अविध्या रूप फासी को सदा के लिए पुर्ण रूप से को नमस्कार है, शरीर, पुत्र, मित्र, घर, संपत्ती एवं कुटुम्बियों में आसक्त लोगों के द्वारा कठिंता से प्राप्त होने वाले तथा मुक्त पुरुसों के द्वारा अपने हिदय में निरंतर चिंतित ज्ञान सुरूप सर्वसमर्थ भगवान को नमस्कार जिन्य धर्म, अभिलाशित भोग, धन तथा मोक्ष की कामना से भजने वाले लोग अपनी मंचाही गती पालेते हैं, अपितु जो उन्हें अन्य प्रकार के आयाचित भोग एवं अभिनासी पार्षद शरीर भी देते हैं, वे अतिशय देयालु प्रभु, मुझे इस अंगल में एवं अत्यंत विलक्षन चरित्रों का गान करते हुए आनंद के समुद्र में गोते लगाते रहते हैं, उन अविनासी, सर्वे व्यापक, सर्वे सेष्ट ब्रह्मादी के भी नियामक, अभक्तों के लिए प्रकट होने पर भी भक्ती योग द्वारा प्राप्त क करने योग्य, अत्यंत निकट होने पर भी माया के आवरण के कारण, अत्यंत दूर प्रतीत होने वाले, इंद्रियों के द्वारा अगम्य, तथा अत्यंत दुर्विग्यय, अंत रहित, किन्तु सब के आधिकारण, एवं सब और से परिपुर्ण उन भगवान की मैं स्तूत अत्यंत चुद्र अंस के द्वारा रचे गए हैं, जिस प्रकार प्रद्वलित अगनी से लपटे तथा सुर्य से किरने बार बार निकलती हैं, और पुनह अपने कारण में ही लीन हो जाती हैं, उसी प्रकार बुद्धी, मन, इंद्री और नाना योनियों के शरीर, यह गु और ना असुर, ना मनुष्य हैं, ना तिर्यक, अर्थात मनुष्य से नीची, पशू, पक्षी आदी किसी भी योनी के प्राणी हैं, न वेश्त्री हैं, और न पुरुष हैं, और ना ही न पुन्सक हैं, न वे ऐसे कोई जीव हैं, जिनका इन तीनों ही श्रेडियों में समा आवेस हो सके, न वे गुण हैं, न कर्म हैं, न कार्य हैं, और न तो कारण ही हैं, सबका निशेद हो जाने पर जो कुछ बच रहता है, वही उनका स्वरूप हैं, और वे ही सब कुछ हैं, ऐसे भगवान मेरे उद्धार के लिए आविर्भूत हों, मैं इस ग्राह के चंगु से छूट कर जीवित नहीं रहना चाहता, क्योंकि भीतर और बाहर सब और से अज्ञान से ढखे हुए इस हाती के शरीर से मुझे क्या लेना है, मैं तो आत्मा के प्रकाश को ढख देने वाले उस अज्ञान के निवृत्ति चाहता हूं, जिसका काल क्रम से अपने आप नाश नहीं होता, अपितु भगवान की दया से अत्वा ज्ञान के उदय से ही होता है, इस प्रकार मोक्ष का अभिलाशी मैं विश्व के रजयता, स्वेम विश्व के रूप में प्रकट तथा विश्व से सर्वता परे, विश्व को खिलोना बना कर खेलने वाले विश्व में आ योगी लोग उसी योग के द्वारा शुद्ध किये हुए अपने हृदय में, जिन्हें प्रकट हुआ देखते हैं, उन योगेश्वर भगवान को मैं नमस्कार करता हूँ, जिनकी त्रिगुनात्मक अर्थात सत्वरज तम रूप शक्तियों का राग रूप वेग असाहिय है, जो संपुर्ण इंद्रियों के विशय रूप में प्रतीत हो रहे हैं, तथा पी, जिनकी इंद्रियां विशियों में ही रची पची रहती हैं, ऐसे लोगों को जिनका मार्ग भी मिलना असंभव है, उन शरनागत रक्षक एवं अपार शक्तिचाली आपको बार बार नम किया था, उस गजराज के समीप, जब ब्रह्मा आधि कोई भी देवता नहीं आये, जो भिन भिन प्रकार के विशिष्ट विग्रहों को ही अपना स्वरूप मानते हैं, तब साक्षात श्रीहरी जो सब के आत्मा होने के कारण सर्व देव स्वरूप हैं, वहां प्रकट हो ग रतकार उस स्थान पर पहुँच गए, जहां पर वह हाथी था, सरोवर के भीतर महाबली ग्रहा के द्वारा पकड़े जाकर दुखी हुए उस हाथी ने आकाश में गरूड की पीट पर सवार चक्र उठाए भगवान श्रीहरी को देखकर अपनी सून को, जिसमें उसने पू जया से प्रेरित होकर ग्रह साहित उस गजराज को ततकाल जील से बाहर निकाल लाए और देवताओं के देखते ही देखते चक्र से मुह जीर कर उसके चंगुल से हाथी को उबार लिया, गजेंद्र मोक्ष स्तोत्र संपुर्ण हुआ, और बड़े ही प्रेम से भक्ती भाव से जयकारा लगाईए भगवान श्री हर विष्णु की जय और अब आप सुनेंगे श्री तुलसी चालीसा, श्री तुलसी महरानी करू विने सिरनाय, जो मम हो संकट विकट दीजे मात नशाय, नमो नमो तुलसी महरानी महीमा अमितन जाय बखानी, दियो विष्णु तुमक सन माना जग में चायो सुयस महाना, विष्णु प्रिया जय जयति भवानी, तिहुं लोक की हो सुख खानी, बगवत पूजा करे जो कोई बिना तुम्हारे सफल न होई, जिन घर तव नहीं हो या निवासा, उस घर कर ही विष्णु नहीं बासा, करे सदा जो तव नित सुम महारा, ता को जानत सब संसारा, तव पूजन जो करे कुवारी, पावे सुन्दर वर्सु कुमारी, करे जो पूजा नित प्रतिनारी, सुख संपति से होय सुखारी, ब्रिद्धा नारी करे जो पूजन मिले भक्ति होवे पुल कितमन, श्रद्धा से पूजे जो कोई, भवन दिसेतर जावे सोई, कथा भागवत यग्य करावे, तुम बिन नहीं सफलता पावे, चायो तब प्रताप जग भारी, ध्यावत तुम्ही सकल चित धारी, तुम्ही मात यंत्रन तंत्रन में, सकल काज सिद्धी होवे छण में, ओश धिरूप आप हो माता, सब जग में तव जैकारी, वेद पुरानन तव यश गाया, महि मां अगम पार नहीं पाया, नमो नमो जै जै सुख कारनी, नमो नमो जै दुख निवारनी, नमो नमो सुख संपति देनी, नमो नमो अग काटने चेनी, नमो नमो भक्तन दुख हरनी नमो नमो दुष्टन मद छेनी नमो नमो भव पार उतारनी नमो नमो परलोक सुधारनी नमो नमो निज भक्त उबारनी नमो नमो जने काज सवारनी नमो नमो जै कुमति नशावनी नमो नमो सब सुख उपजावनी जयती जयती जय तुलसी माई ध्याउं तुमको शीष नवाई निजजन जानी मोही अपनाओ बिगडे कारज आप बनाओ करूं बिनै मैं मात तुमारी पूरण आशा करहू हमारी शरण चरण कर जोरी मनाऊं निशदिन तेरे ही गुडगाऊं करहूं मात अब मोपर दाया निर्मल होए सकल मम काया मांगूं मात यही बर दीजे सकल मनोरत पूरण कीजे जानू नहीं कचुनेम अचारा छमहूं मात अपराद हमारा बारह मास करे जो पूजा तासम जग में और नहीं दूजा प्रतमही गंगा जल मंगवावे फिर सुन्दर शनान करावे चंदन अक्षत पुष्प चढ़ावे धूप दीप नैवेद्य लगावे करे आच मन गंगा जल से ध्यान करे रिदै निर्मल से पाठ करे फिर चाली साकी अस्तुति करे मात तुल साकी यह विधि पूजा करे हमेशा ताके तन नहीं रहे कलेशा करे मास कार्तिक का साधन सोवे नित पवित्र हुई जाही है यह कथा महा सुखदाई पढ़े सुने सो भवतर जाई यह श्री तुलसी चाली सा पाठ करे जो कोई गोविंद सो फल पावही जो मन इच्छा होई तुलसी चाली सा संपूड और अब आप सुनेंगे तुलसी महरानी की आर्थी हरी की पत्रानी नमो नमो धन्य तुलसी पूरण तप कीनो शालिग राम की बनी पत्रानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो जाके पत्र मंजरी को मले जाके पत्र मंजरी को मले, श्रीपती कमले चरण लपटानी नमो नमो, हरी की पटरानी नमो नमो, तुलसी महरानी नमो नमो धूपदीपने वेद्य आरती, पुष्पन की वरसा बरसानी नमो नमो, हरी की पटरानी नमो नमो, तुलसा महरानी नमो नमो चपन भोग छत्ती सोव्यंजन, बिन तुलसा हरी एक नमानी नमो नमो, तुलसी महरानी नमो नमो, हरी की पटरानी नमो नमो सभी सखी मैया तेरो यशे गावे, भक्ति दाने दीजे महरानी नमो नमो, तुलसा महरानी नमो नमो, हरी की पटरानी नमो नमो प्रेम से बोलिए, तुलसी मैया की जै दोस्तों अगहन मास के गुरुवार को महालक्षमी व्रत और पूजा की जाती है, तो महालक्षमी व्रत की पूजा विधी की वीडियो चैनल पर अपलोड है, जरूर देख लीजिए और आने वाली वीडियो में आप सुनेंगे महालक्षमी व्रत की कथा, और इस बार गुरुवार के दिन गुरुपुशे योग लग रहा है, तो गुरुपुशे योग में आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, सारी जानकारी आपको आने वाली वीडियो में किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्सक्राइब कर लिजiven wonder आप सबी को मा क्षिश की हारत शुक्तामी हो EphRAite